जैन दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल ग्यान आर्वियल में मैं संजीव साथियो इस उत्तरप्रदेश पुलिस की जो प्रिवियस से रसलंखला है साथियो इसमें एक और नए टॉपिक के साथ साथियो आपके सम्मखाया हूँ साथियो तो कह सकता हूँ कि आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है एकॉनिमिक्स भारती अर्थविस्था साथियो इसके अंतरगत हम कह सकते हैं कि यूपि पुलिस में चाहे एसाई हो कॉंस्टेविल हो रेडियो अपरेटर है या एसाई है जिनमें पिछले एक्जाम में कुछ कुस्टन जो इस एकॉनिमिक्स से पूछे गए हैं उनको हम डिसकस करेंगे तो कह सकते हैं साथियो कि ये जो क्लास है आप लोगों के अकजाम के लिए बहुत ही रामबाल सिद्ध होगी जिसके साथ में आपको बताओं कि ये से ये सेनैवस दिया है साथियो जिसमें एकॉनिक्स के बारे मिम बताया गया है तो हमारा topic उसमें दिया है इसलिए हему इस इसको आज discuss कर रहे हैं और इससे काफ ही आपको help मिलीगी तो साथियों जैसे जन साथियों का हमारा साथियों का जैसे रिजिनिंग का portion ये कछन तर्क और discuss कारवाईयां कछन पुबढ़ारा वाला कमजोर portion हो तो वो हमारे प्लेलिस्ट को देख सकते हैं ग्यानारीवेल चैनल पर और कह सकते हैं कि यह स्टैटिक जीके है या पूरा जीएके जीएस का पूर्शन पड़ा हुआ है साथियो और जैसे यह भी है रेडियो अपरेटर के लिए बनाया था साथियो पूरा टॉपिक बाइज दिया गया है तथा UPSI का साथियो हाल सेप्ट का पूरा सॉल्यूशन पड़ा हुआ है और जैसे हिंदी संपूर हिंदी पूरी है साथियो जैसे को देख कर साथियो आप बहुत ही अपनी एक्जाम में चार चांद लगा सकते हैं उत्तरपदे इस फेसल की वीडियो पड़ी हुई है जो भी साथी देखना चाहें तो देख सकते हैं ये तो हमारी प्लेलिस्ट हो गई साथियो जैसे जो भी साथी जिनका स्टेक्टिक जीक का पॉर्शन बहुत कमजोर है GS में साथियो कह सकते हैं आपको बहुत अच्छे नमबर लाने है तो हमारी साथी कैसे कम से कम 15 गुस्षन साथियो 15 से 18 गुस्षन हमारी इस टेक्टिक जीक से आपको एक्जाम में देखने को मिलेंगे साथियो तो कह सकते हैं ये बहुत ही रामबान सिद्ध होगी आपके एक्जाम में साथियो जैसे कि अभी हैड ओप्रेटर का एक्जाम हुआ है तो उसमें साथियो 17-18 गुस्षन देखने को मिले हैं हमारी इस पीडियर से साथियो तो जो साथि कह सकते हैं इसको लेना चाहें तो पर्चेस कर सकते हैं जिसके लिए आपको ग्यान-RVL Official एप डाउनलेल करने पड़ेगा साथियो ग्यान-RVL नाम से आपको वो गूगल प्लेस्टोर पर मिल जाएगा और वहां से आप इसको पर्चेस कर सकते हैं हमारे इस नम्बर से आप साथियो बारसा से संभर कर सकते हैं और साथियों हमारे और भी कछ बैच हैं जैसे यह हमारे एप पर जलता है जैसे ग्यान-RVL आप हैop है साथियो इसमें यह सब दिया है जैसे साइण्स का भी हो गया और सफलता 2.0 जो हमारा जूनियस स्टेंट का वैच्छ साथियो जिसकी अभी भरती आई हुई थी जैसे 5512 पदों बेकंसी बहुत ही अच्छे तरीके से कंटेंट तयार किया है डेवलप किया है हमारी सेलेक्टिट टीम के दोरा जिसमें मैं और हमारे संदीब सर्थ दो लोग ज chicos है साथियो सेलेक्ट केरे हैं साथियो और कह सकते हैं कि जैसे यूपी स्पेशल की जो इवोग्यें साथियो बहुत ही मेहनट किया है इसको आप देख सकते हैं और यह हमारा जैसे आईयव, तुरा हो गया साथियो ठीक है जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो हमारी अर्थवस्ता की जो या कह सकते हैं यूपी पुलिस में जो कह सकते हैं प्रिवियस एरस रंखला है उसमें हमने अर्थवस्ता की कल 40 कुस्टन को जिस्स किया हुआ था अब हम उसी के आंगे डिस्क्स करेंगे साथियो तो कह सकते हैं आज का जो हमारा कुश्चन जैसे है इन सब कुश्चनों को हम करवा चुके हैं यदि आप लोगों ने देखा नहीं हो तो आप यूटूब पर जाकर इन सब को देख सकते हैं और सबस्क्स करेंगे से अपने तयारी को इन कुश्चनों को देखकर अच्छे से कह सकते हैं तो साथियो कह सकते हैं कल का जो हमारा लास कुश्चन था वो यह था कि निम लिखित में से सस्थी मुद्रा नीती का तातपर क्या है तो अंधता पूर्ड रोजगार को प्राप्त करने के लिए निवेस को बढ़ावा देने के लिए तैयर की गई नीती ये क्या कहलाती है तो सस्ती मुद्रा नीती कहलाती है तो आज हम यहां से स्टार्ट करते हैं साथियो तो आज का जो हमारा पहला आटूस्टन है यह है कि बित्रमंत्री द्वारा बजट की पिस्तुती के संधर में निम्लिक्षत में से कौन सा सही है तो साथियो बजट के बारे में पूछा गया है तो जैसे कि यहां पर यह है कि बित्रमंत्री का बजट वासर सामाने तया दो खंडों में होता है खंड ए करने धारण संबंदी प्रस्तावों पर और खंड भी देश के सामान आर्थिक सर्विचल पर गौर करता है दूसरा है किसी चुनाव वर्स में बजट दो बार पेस किया जा सकता है पहली बार ले कैसकते हैं कि इसका हो जाएगा केबल भी सही है साथियो ठीकर तो केबल भी ओफ्स No.C में आ जाएगा ठीकर üşसकी इसका एकलेशन में ये दिया गया है कि बित्रमंत्री जारा किसी चुनाव वर्स में बजट की प्रस् faço केबल दो बार ही पेस किया सकती है पहली बार लेखा S.P.T. मुद्रा S.P.T. एक सयोजन है डौट डौट वास्तविक सकल कैसकते हैं कि G.D.P. का या सकल घरील उत्पाद का तो यहाँ पूछा गया है और बढ़ता मूल इसतर का तो जैसे यह है कि मुद्रा S.P.T. एक सयोजन है किसका किसका सयोजन है साथियो पाद और बढ़ता मूल इसतर का याद रखना है ठीक है तो जैसे यहाँ पर एक्पिलेशन में भी वही दिया गया है जैसे अंगला कुछ सन है कि मैट मैट लगाया जा सकता है या लगाया जाता है न्यूनतम बैकल्पिक टेक्स बोलते हैं ठीक है तो हाँ सून कर कंपनियों या ग्रीन फिल्ड कंपनियों पर जीवन वीमा का बेबसाय पर या ब्राउन फिल्ड कंपनियों पर तो मैट की बात कर रहे हैं तो यह लगता है साथियों कह सकते हैं कि जो सून कह सकते हैं जो होती हैं कंपनियों या सून कर कंपनियों पर तो जैसे इसमें दिया भी है कि ऐ सून अधवा नाम मात का कर भुक्तान करती है जीरो टेक्स कमपनिया कहलाती है इन सून पर कमपनियों को कराधीन लाने है तो इन पर नियूंतम बेकल पिक कर आरूपित किया जाता है जिसे M.A.T. बोलते है ठीक है और इसका प्राउधान 1987 के बित अधियम के दोरा किया गया थ अगला गुस्तन है कि बर्डित मेंसे नीती आयोग के पदे नद्यच कौन होते है तो सीधा-सीधा है भारत के जो प्रधान मंत्री होते है वो नीती आयोग का पदे नद्यच होते है ठीक है योजना आयोग के होते है ठीक है योजना आयोग हो गया नीती आयोग हो गया प्रधानमंत्री होते हैं अच्छा गुसन है और नीतियायोग की बात करें तो साथियो आपको पता होगा पहले इसका नाम योजना आयोग हुआ गरता था उसी के स्थान पर नीतियायोग आया है जो योजना आयोग है ये 15 मार्च 15 मार्च 1950 को स्थापित हुआ था इसी के स्थान पर क्या सकते एक जन्वरी 2015 को एक जन्वरी 2015 को क्या सकते है नीतियायोग की स्थापना की गई थी याद रखना है तो नीतियायूग इसे National Institution for Transforming India बोलते हैं नीतियाईः को मतलब राश्टी भारत प्रवर्तन संस्थान होता है भारत सरकार दार अगठय एक नया संसादन है ठीक है ये समधानिक भी नहीं है इसे गैर समधानिक बोलते है जिसे यूजनाय एक के स्थान पर बनाया गया एक जनवी दोर्पंदा को नए संस्थान के समन्द में जानकारी देने वाला मंत्री मंदल का प्रिस्ताव जारी किया गया तदकालीन पीएम या प्रधान मंत्री नीद्यायक का पदे नद्यच होता है बेरी इंपोर्टेंट है और बड़तमान में अब यह नहीं है साथियो तो बदल गए है तो बीवी आर सुबरे मन्यम तो इसके सीओ पूछे जाएं बीवी आर सुबरे मन्यम जो है वी आर सुब्रेमिनियम सीईओ है नीतियाग के जबकि उपाद्यत सुमन बैरी है उपाद्यत कौन है सुमन बैरी ठीक है तो ये सब याद रखना है सुमन बैरी जो है इनके उपाद्यत छेजाती हो नीतियाग अंगला कुशन है कि डोट डोट एक महिला सरकारी सहिकारी संगठन है जो तरह तरह के सामान बनाती है जिनमें प्रमुक है लिजजत पापर तो ये कौन है तो स्वानियोजित महिला संगठन भारती ग्रामिड महिला संग दुरगा वाहिनी ये स्री महिला ग्रह द्योग तो स्री महिला ग्रहे द्योग एक महिला सहकारी संग्ठन है ठीक है जो क्या करता है जो तरह तरह के सामान बनाती है जिनमें प्रमुक लिज्जत पावार ठीक है तो ये स्री महिला ग्रहे द्योग संग्ठन तो कह सकते हैं 1950 में साथ गुजराती महिलाओं ने 80 रुपई की लागत से पापड बनाने का काम शुरू किया 1960 में यही पापड लिजजत कह सकते हैं इन महिलाओं के संगठन को स्री महिलाग रहे उध्योग लिजजत पापड नाम दिया गया अंगला गुशन है कि वह कौन सा बजट होता है जिसमें प्रतेग अबधी के लिए सभी खर्चों को नयायोचित होना चाहिए तो पहला है कि संतुलिद बजट या दूसरा जेंडर बजट तीसरा अनपातिक बजट और चौता सून अधारिद बजट तो कह सकते हैं जिसमें प्रतेग अबधी के लिए सभी खर्चों को नयायोचित होना चाहिए वो सून अधारिद बजट होता है कौन होता है जीरो बेस्ट नेक्स्ट है अब में बजट की बात करूँ तो साथियो हमारे समधान के अनुच्छेद 112 में बारसिक बित्ती बिविरड क्या है बारसिक बित्ती बिविरड बोलते हैं साथियो ठीक है जबकि बजट बित्तमंत्री पेस करते हैं और कह सकते हैं कि बत्मान में बित्तमंत्री हमारी निर्मला सीतारमन जी है और बजट सब्दकावलेक समधान में कहीं नहीं है ज़र वहाँ पर सब्दकावलेक किया गया है तो यहाँ पर जैसे बताया गया है सून आधारेज़ बजट का परियोग सर्बर्थम उनिस्वासट में पीटर पायर दोरा अमेरिका में किया गया था कब हुआ था उनिस्वासट में किसके दोरा कहां तो अमेरिका में पीटर पायर दोरा सून आधारेज़ बजट के अंतरगत बर्तमान बर्स के बजट के निर्माण में सून को आधार माना जाता है ठीके में प्रतेग वर्स को नए वर्स के रूप में माना जाता है ठीक है अगला कुशन हो जाएगा हमारा कि वर्स 2016 में वर्स 2016 में अंतरास्टी मुद्रा को जिसे हम IMF कहते हैं ठीक है IMF है हाँ यहाँ पर दिया है IMF ने चार देशों को अधिक मतदान के अधिकार दिये जो उसकी सासन सलचना को परभावित करते हैं निवन मैंसे कौन सा देश उसमें एक नहीं है साथ ही यह कुशन उसमें करेंड इफेर्स का है ठीक है क्योंकि दोर 16 का वह 17 पूशा गया है तो उसमें जो भी रहा हो इसको कुशन को कराने का उद्देश यही था कि इस परकार कुशन को भी आपको याद रखना है ठीक है तो यहां पर जैसे दिया गया है ठीक है तो कौन-कौन से हो जाएंगे जैसे सीलंका है ना हां सीलंका को नहीं दिया गया ठीक है जबकि चीन भारत और ब्राजील को दिया गया था IMF का मतलब होता है International Monetary Fund और कहसकते हैं वासिंगटन डीसी में इसका हैड़कौरटर है वासिंगटन डीसी यह डीसी का मतलब होता है District of Columbia तो Columbia का जो District है बासिंगटन ठीक है याद रखना है अब कुस्षन यह है कि IMEB की स्थापना तो कह सकते हैं कि जब Britain बुर्ट सम्हीलन हुआता साथी हो Britain जो Britain बुर्ट सम्हीलन था उने सो चावालिस में जब यह होता है ठीक है यह भी याद रखना है 1945 से अंगला है कि केंदर निम्लिखित में कौन सा कर लगाता है लगाता कॉमा इकत्रत और पतिधारित करता है तो केंदर का पूछा गया है निम्लिखित में से कौन सा है तो ओस्थन है ओस्धी निर्माडों पर उत्पाद सुल्क आएकर पर अधिभार रेलवे और मुद्रा सुल्क तो केंदर का आएकर पर जो अधिभार होता है वो कह सकते हैं केंदर निम्लिखित लगाता है और एकत्रत और पतिधारित करता है यह भी याद रखना है ठीके तो केंसरकार आयकर पर अधिकार अधिभार लगाता है एक अत्यत करता और पधिधारित करता है अंगला है कि भारत में बारेजिक बेंकों भारत में बारेजिक बेंकों दोरा किरसी रिड़ निम्रिक्ष्ट मेंसे किस युजना के अंतरगर स्विकर्ट नहीं किया जाता है तो सिचाई हो गया है ना सिचाई भूमी विकास और भूमी बंदक और सुस्क भूमी खेती तो इसका हो जाएगा option C भूमी बंदक मतलब भूमी बंदक का मतलब होता जैसे किसी के जब ख़तोनी देखते हैं तो उसने कहीं कैसे अपनी भूमी पर रिड़ तो नहीं ले लिया है बंदक भूमी बोलते हैं भारत में बाड़ेजिक बंदक को द्वारा सिचाई भूमी विकास सुस के भूमी खेती पर किरसी रड़ पतान की जाती है जबकि बंदक रिड़ या गिर्मी कर्ज उस रिड़ को कहते हैं जो किसी बास्तिक संपत्ती जैसे घर भूमी सोना आधी को बंदक रखकर तथा एक बंदक बिलेग के द्वारा प्राप किया जाता है संपत्ती का स्वामित्वाधिकार रिड़ दाता के नाम हस्तांतर्ट करना पड़ता है रिर चुकता हो जाने या देता निप्तान के बाद हस्तांतर्ट सून हो जाता है अंगला है जिन महिलाओं की आय यहाँ पर दिया है ठीके तो कह सकते हैं कि 6,00,00 रुपए है कितनी 6,00,00 रुपए है बित्ती वर्स 2016-17 में उनके लिए आयकर की दर क्या है तो साथी उस समय को कुश्ण है ठीके तो उस समय जो था वो 20% थी अंगला है नेमलिखत में से करेंड गती या थीवर्ता के अधार पर कौन सी मुद्रास्पीती का एक परकार नहीं है तो कह सकते हैं लागत जन मुद्रास्पीती ये मुद्रास्पीती का आकार नहीं है जबकि अती मुद्रास्पीती दृत मुद्रास्पीती और मंद्र मुद्रास्पीती ये होती है तो इनके माल की कीमत में ब्रद्धी या लागत में ब्रद्धी के कारण होती है क्योंकि मजदूरी कच्चे माल की कीमत कौमा लागत की ही भाग होती है सीधा सा मतलब यह हो जाएगा नेक्स्ट है अगला गुस्तन जो दिया है वो यह है कि निम्लिखत में से कौन सा दीरकालिक विकास और हमारे विश्व को बदलने के लिए अग्रडी सिद्ध हो सकता है तो निम्न में जो ये पॉइंट कारवन सजनम ब्रदी, बनोर मूलन आविक सिद्ध देशों को कम सेवा है और ध्योगी करण और अधारवूद सनशना समंदी विकास, ठीक है और बनों का उनमूलन तो सबसे बड़ा नुकसान हो जाएगा साथियो, कारवन और सर्जन में ब्रदी ये भी नुकसान दे ही है ठीक है, और अविक सिद्ध देशों कम सेवाई ये तो नेगेटिव पॉइंट हो गए, तो इनों साथियो ठीक है, तो इस परकार इसका अंसर क्या हो जाए, और धोगी करण और आधारवूद सनशना समंदी विकास, याद रखना है अगला है कि LPG, ठीक है LPG का मतलब, लिबराजेशन ठीक है, प्राइबिटाईजेशन और ग्लोबलाजेशन बोलते हैं, क्या बोलते हैं लिबराजेशन, प्राइबिटाईजेशन और ग्लोबलाजेशन हाथियो क्या बोलते हैं, लिबराजेशन, प्राइबिटाईजेशन और ग्लोबलाजेशन ठीक है तरासदी ये किसके साथ जुड़ी हुई है तो महराष्ट, करनाटा, केरला या तेलंगाना तो इसका अंसर हो जाएगा साथ ही तेलंगाना सुन लेगे क्या होगा है इसमें समझते हैं एक बार कि LPG जो है उदारी करण, नेजी करण और वेस्वी करण ये उसमें हमारे प्रदान मंतरी प्वी नरसमा राओ जी थे उसमें प्रित मंतरी हमारे मनमहन सिंग जी थे तो मैं काला प्रकड़ सिर्सल, सिर्षिल, तरासदी तेलंगाना के साथ जड़ा हुआ है सिर्सल सत्तर के अदसक में हद करगा अध्योग के लिए प्रसिद्ध था परंतो 1991 के बाद उनकी आर्थिक बदाहली सुरू हो गई, वहां के बुनकर बिरोजगारी का दस जहलने को मजबूर हो गए थे, तो इसलिए इंपोर्टेंटर साथियो ठीक है, तो कहां से तेलंगाना से, और जो तेलंगाना है साथियो ये दो जून, 2014 को आंध्य प्रदेश से अलग होके ए आवंटन का दिधारन करने के लिए, 1971 में बिक्सित हुआ था, सूत्र को चोथी और पाँचमी पंच वरसी योजनाओं के दोरान योजना साहिता के वित्रण के लिए अपनाया गया था, तो कौन-कौन सी वरसी योजनाओं के दोरान, तो साथियो कह सकते हैं कि चोथी और प ठीक है साथियो तो इसका अंसर हो जाएगा गौडगिल सम्थी ठीक है ये गौडगिल सूत्र बेरी इंपॉर्टेंट है गौडगिल सूत्र भारत में राज उजनाओ के लिए केंदरी सायता के आवंटन का दिराड करने के लिए 1979 में विक्सित हुआ था ठीक है चौथी पांच भी पजवसुना के दोरान अगला है निम्लिखत में से कौन सा एक राज जी की उधार लेने की सकती के समंद में सही है तो कह सकते है ये भारत के बाहर से उधार नहीं ले सकता बिशेश सर्तों के अधीन राज को राज के राजस और अच्छे 293 में ये दिया गया है कि ये भारत के बाहर से उधार नहीं ले सकता थदा बिशेश सर्तों के अधीन राज को राज के राजस को जमानत भारत के भुबाग में सही उधार लेने का अधिकार होगा ठीक है तो ये यहां पर दिया गया है अंगला गुशन है साथ निमर्खत पमेंसे कौन सा अच्छा सरकार की और से एक मोध्रिक हस्ता चेप के माध–म से अप्जितविशता सुबिशारेद्व ये तो हो गयाते अंग्ला गुशन है निम्रिखत मैंसे कौन सा सनर्चनात्मक विरोजगारी के roofs Lexering माना जाएगा था तो सन्राचनात्मक विप्रोजगारी का सबसे कंक्र अबादी प्रण होगी कि देशों के बीच मुक्त बैपार समझोते नौकरियों को इस्थानात्र करने के लिए प्रेरित होते हैं करते हैं उस शेत्र का आप प्रासंगिक जिसमें रोजगार के अफसर कम है तो इसमें ये पूछा गया है संद्रचनात्मक विरोजगारी लिए सबसे कम कारणगो पन होती है देश के सामाजिक आर्थिक तकनीकी विकास के परणाम सरूप कुछ उद्योगों का विस्तार हुआ तथा कुछ अन उद्योगों का संकुचन होता गया जिससे विस्तारत उद्योगों में रोजगारों की मांग बढ़ गई तथा संकुचित हो रहे उद्योगों के उत्पादन में लगे लोग बिरुजगार हो गए इस पर की बिरुजगारी में आवादी याजन संख्या को कम कारण माना जाता है जबकि इसका प्रमुक कारण आपरियाप उत्पादन चमता है अंगला कुछ स्थन है कि नेमलिक्ट में से कौन सा एक ऐसा कर है जिसकी बसू बैपादन के पूजी गतमूल पर कर तो सातियों कह सकते हैं से दूसरी सिंप्ट में उसी तरह का कुस्ट में बूचा गे साथियों तो यह भूमी राजस्त या राजिका दिया न तो भूमी पर जो लगान होता है सीदा-सीदा इसका आंसर हो जाएगा ठीक है तो राजसरका दोर लिये जाते हैं विक्री या बैपार कर परिवहान कर विद्धुत कर खरिश तेल पर विक्री कर स्टांप और स्टेशन सुल्क यह सब राज सरकार के ही हैं लेकिन यह वाले अपर्ट्य अच्छे सिच्छा कर आ दी किन दोर लिया वाले कर कौन-कौन से इनको अच्छे से परिश्च कर में जैसे आयकर हुआ निगम कर धन कर संपत्ती कर उपहार कर खर्च कर ब्याज कर ठीक है जबकि आपरत्यच में GST हो गया जैसे GST very important है ठीक है 17 आपरत्यच करों को मिला कर GST की स्थापना की गई थी तो GST किंद्री उत्पाद सुल्ग ये भी केंसरकार का आपरत्यच कर है याद रखना अंगला कुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पैपार, परिवहान, बिद्दोतकर, खनीश तेल पर विक्री, स्टाम परेस्टेशन इंपॉर्टेंट है, सच्छा कर रासरगार के थे यह सब, ठीक है साथी हो? तो अंगला जो कुछन है साथी हो हमारा कि विभिन्न बाजारों में कीमतों या पतीला अब मैं अंतर से लाब लेने को क्या कहा जाता है? तो अंतर परण बोलते हैं, क्या बोलते हैं अंतर परण ठीक है? तो कह सकते हैं अंतर परण द्वारा एक ही समय अबदी में भिन्न बाजारों के क्रे विक्रे द्वारा कीमत इस तरों में परवरतन के परणाम सरूप लाप प्राप किया जाता है ये बिदेशी बिनमाइदरों में इस्तरता लाने में सहयक होते हैं अंगला है किस प्रमुक देश की पूझी भारती पूझी बाजार चलने दी को चलाने वाली है तो कह सकते हैं रूस, अमेरिका, फ्रांस या चीन तो सहकतराज अमेरिका अच्छा कुस्सन है साथियों जो अमेरिका है कि पूझी भारती पूझी बाजार चलने दी को चलाने वाली है इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब यह है कि अमेरिका की पुझी भारती पुझी बाजार को चलाने वाली स्थराज अमेरिका उन देशों में सामिल है जहां से बहुत ज़्यादा निवेस भारती बाजारों में आता है तो इसका मतलब ये था अंगला पुस्टन है कि उस मध्यस्तिता को जो निवेश्कों से तुलनात्मक रूप से कम बिनमय किये जा सकने वाले प्रत्यच गिरहात स्विकार करते हुए बचत करताओं को ऐसे आप्रत्यच विद्ति दावे जारी करने से संबंदित है जो तुरंत बिनमय किया सकते हुए डॉट डॉट कहा जाता है तो option है default मदस्ता या परिपकोता मदस्ता या चलने दी मदस्ता है मान तो चलने दी जो मदस्ता है इसका answer हो जाएगा तो उस मदस्ता को जो निविसकों से तोलनात्मक रूप से जो कम बिनमय किया जा सकने वाला परत्यच गिरहाक सीकार करते हुए बचत करताओं को ऐसे अपरत्यच वित्तिदावि करने समंदित है जो तुरंत बिनमय किया सकते हैं उसे चलने दी मदस्ता कहते हैं अंगला है सुकर्न्या समरद्धी ओजना कौँंसी। सुकर्न्या समरध्धी ओजना। साथिpoxे कीए समरद्धे बालका maior की माता। रचित है। कह सकते हैं, इसका मतलब यह है, एक बचत कहता रचे ओजना है। इस योजना के अंतरगत दस वर्स तक की बालकाओं का खाता खोला जाता है अंगला है निमलेखित में से कौन सी परिभासा आयकर से संबंदित नहीं है ये पूछा गया है तो छूट, सरल फॉर्म, मौडवेट या निर्धारण वर्स तो आयकर से पूछा गये संबंदित कौन कुसी नहीं है तो साथियों कह सकते हैं कि मौडवेट जो है ये आयकर से संबंदित नहीं है मौडवेट सेल टेक्स का बदला हुआ रूप था किसका सेल टेक्स का जिसे अब GST के रूप में जाना जाता है अंगला है स्वासमापती रिड का मतलब क्या होता है तो इतने के लिए इसका प्रयोग किया आता है दूसरा है वह है रिड जो परिपक्तात थी पर अपने आप ही समाप्त हो जाता है तीसरा है कि बारेंचिक लेंदेन के कम या बिना कोई सबूत के साथ रिड उच जोखिम भरा वित्ती विकल तो यह सब दिये तो इसका अंसर हो ज परकार जो उस संपत्ती के दोरा उत्पन धन से चुकाया जाता है जिसे खरीदने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है ठीक है साथियो तो अंगला गुशन यह है कि जिस वाजार में प्रतिबूती दस्तावेज का पूजी उटाने वाले और खरीदार के बीच सीधे होता है उसे क्या कहते हैं तो उसे प्रादमिक वाजार कहते हैं सीधा सीधा है अच्छा कुशन है इंपॉर्टन कुशन में साथियो अंगला यह है कि भारत में नेमलिक्षण मेंसे किस चेट में विदेशी परचच निवेस निसिद्ध है तो कह सकते हैं विवान सेवा में रेलवे में भी है रच्छाशित में तो तमाकू में FDI निसे देसाथियो ठीक है जैसे यहाँ पर दिया है इकोन-कोन से उद्योग है जहाँ पर जो FDI है निवेस की अनमती नहीं है तो तमाकू उद्योग, सिगार या इसके बैकल्पिक बस्तुगों के निर्माड में लोटरी बैपार, जुआ और सट्टे वाजी में नहीं है चिटफंड का कारोबार, निधी कंपनी, हस्तांतरडी, विकास इदिकार में टेंडिंग, है ना, परमाणू उर्जा, रेल पर चाले नित्यादी यह मैं कह सकते हैं, विदेसी जो निवेस की अनमती नहीं है याद रखना है, अच्छा कुस्तन था भारत बापस आ गए, किसी आनिवासी द्वारा, विदेसी मुद्रा कारोबारी बैंक में खोले गए विदेसी मुद्रा खाते को क्या कहा जाता है तो मुद्रा अर्जग विदेसी मुद्रा ठीक है, अनिवासी भारती मुद्रा विदेसी मुद्रा अनिवासी भारती विदेसी मुद्रा वैपारी संग है तो इसका मतलब हो जाएगा कि सभी सेडी के बिदेसी मुद्रा अर्जग जैसे कि जैसे विक्ति कंपनिया आदी जो भारत में रिवास करते हैं वे बिदेसी मुद्रा अर्जग बिदेसी मुद्रा खाते केवल चालू खाते ग्रूप में रखे जा सकते हैं इस खाते पर कोई ब्याज दे नहीं है RBI द्वारा बिदेशी मुद्रा का विपार करने के लिए प्राधिकरत किये गए बैंक के पास बिदेशी मुद्रा में बिदेशी मुद्रा अर्चक बिदेशी मुद्रा खाता रखा जाता है तो कह सकते हैं इसका जो आंसर था वो ये हो जाएगा मुद्रा अर्चक बीदेशि मुद्रा साथियो जो अंगला कुषण है हमारा वो ये हो जाएगा ऑनलाइन किराना कारोबात शुरू करने के लिए FDI की अनुवे सीमा कितनी है तो साथियो, जो online किराना शुरू करने के लिए, जो FDII की सीमा है, वो स्वता मार के माध्यम से 100 परसद है, कितनी 100 परसद? अगला है निर्ण वैसे कौन सा विदेशी निवेश को दारा प्रत्यच से विदेशी निवेश निधी के समझ में नीती बनाने के लिए एक सरोत नहीं है तो option है कि भारती संस्था के सेरों का विदेशी संस्था के सेरों से बदलना या निर्यात के करण विदेशी संस्था प्रत की जाने वाली विदेशी मुद्रा आय का पंजीकर या किसी आधिकरत विक्रेता से तर्टवर्ती चेत्रों में विदेशी मुद्रा खरीदना या तो इसका option हो जाएगा कि भारती संस्था के सेरों का विदेजी संस्था के सेरों से बदलना तो साथियों अंगला जो कुस्तन ये है कि ESOP में E किसका प्रतीक है साथियों तो इसका मतलब हो जाएगा employee, access, earnings या economics तो इसमें कह सकते हैं जो E है वो employee से सम्मदित है employee से सम्मदित हो जाएगा ठीक है साथियों तो कह सकते हैं कि इसका जो पूरा full form है वो ये दिया गया है कि employee stock owner से plan ठीक है तो E का employee, S का stock, O से owner से P का मतलब plan याद रखना है ठीक है अंगला कुस्तन ये है कि भारती बैंक में OTP और KYC का पूरा रूप क्या है तो OTP का मतलब bun time password हो जाएगा और KYC know your customer ठीक है तो bun time password, bun time password है know your customer, know your customer नहीं लिखा साथी हो know your customer लेकर या bun time password नहीं लिखा है तो कह सकते हैं इसका हो जाएगा कि OTP का मतलब bun time password और know your customer जैसे कि यहाँ यहाँ पे दिया भी है bun time password और know your customer ठीक है अंगला है भारत अपने भारत अपने नारियल के बारसेक उत्पादन में डॉट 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 और इंडोनेसिया के बाद तीसरे स्थान पर है तो यह पूछा गया है तो किसके बाद है साथियो तो कह सकते हैं कि फिलिपीन्स और इंडोनेसिया के बाद तीसरे स्थान पर है किसके इसके बाद फिलिपीन्स और इंडोनेसिया के बाद किसके अत्पादन में नारीयल के अत्पादन यह समय का गुस्थन है साथियो करेंड का गुस्थन है अभी के डेटा अलग है देख लेना है जबकि यह पूछा जाए कि भारत में नारीयल का अत्पादन करने वाला राज्य कौन है तो साथियो भारत में तमिलाडू जो है साथ प्रधानमंत्री जंधन योजना के तहट याद रखना है अब कुशन ये है कि जो जंधन योजना है इसकी सुरुआत कब होई थी साथियो तो इसकी जो गोशना है वो 15 अगस्त 2014 को होई थी 15 अगस्त 2014 को जब की कह सकते हैं इसकी गोशना होई और इसकी कह सकते हैं कि इस्थापना पूछिए या इसका सवारा में पूछा जाए तो 28 अगस्त 2014 को इसकी स्रुवात हुई थी याद रखना है मोदी जीन इसकी घुसना की थी अंगला है कि यहाँ पर दिया है अंगला गुष्ण जो हो जाएगा हमारा वो यह हो जाएगा कि बिस्वेंग की वो ध्योग सहिजता सूचकांग 2018 की सूची महारत का कौन सा स्थान है तो उस समय का गुष्ण है साथियो करेंड का हो जाएगा तो उस समय जो इसका जो अंसर था साथियो वो यह था कि बिस्वेंग द्वारा जारी उध्योग इसकी बात करें हम तो इसमें अब बरतमान में कह सकते हैं कि अंसार देख लेना साथियो ठीके तो 18290 देशों की सूच अंगला को से नेमरिखत मेंसे कौन सा भारत का पुराना या भारत का सबसे पुराना साजिक चेतका बैंक है तो इन चार में दिया गया है साथियो तो कह सकते हैं कि बैंक आप इंडिया बैंक बड़ोदा या इलहाबाद बैंक या यूको बैंक तो साथियो इसमें भारत का स इसका प्रधान कारयाले कोलकाता में है जबकि ये पूछा जाए पूरे भारत में इसकी 2400 से अधिक साखाए है इलहाबाद बेंग अभी हाल ही में अपनी 1850 वसमार्ट उस समय मनाई थी साथियो ठीके याद रखना है तो इसमें इसका अंसर हो जाएगा कि 1865 सबसे पुराना सामनी चेतका बेंग हो जाएगा तो अंगला गुशन ये है कि गरीवी रेखा कि से नीचे के लोगों का अनपाथ दौरा अनवानित किया जाता है तो किसके नीचे अनवानित किया जाता है ओफसन है गरीवी सुचकंग लोगों की संख्या के अनपाथ बिसमुहन सुचक गरीवी रेखा से नीचे तो गरीवी रेखा से नीचे के लोगों का जो अनपाथ है वो लोगों की संख्या के अनपाथ दौरा अनमानित किया जाता है ठीक है लोगों की संख्या के अनपाथ से याद रखना है अंगला है कि अंगला कुस्तन देखेंगे हाँ जैसे यहाँ पर ये भी दिया है कि लोगों का जो गरीरवेखा के नीचे जीवन बिता रही लोगों का अध्यान राष्टी नमूना सर्विछल संग्ठन एन एससो करता है निर्धनों की संख्या गयात करने है तू काउंट विदी का प्रियोग की आता है किसकी तो निर्धनों की संख्या गयात करने के लिए काउंट विदी का प्रियोग करते हैं इस विधी के अंसार किसी देश के कुल निर्धनों तथा कुल जन संख्या के अनपात में सो से गुणा करके निर्धनता की संख्या का आधिकारिक गुणांत प्राप्त होता जैसे यहां पर यह दिया गया है साथियो तो संख्या अधारिक गुड़ा कैसे ग्याद करते हैं देश में दिर्धनों की संख्या बटे देश की कुल संख्या गुड़े 100 अंगला कुश्चर है इने में से कौन सा कर बचत निवेस नहीं है तो बचत निवेस कौन सा नहीं है ये पूछा गया है साथियो तो कह सकते हैं कि एक्विटी सेयर में निवेस राष्टी बचत प्रमाणपत कर्मचारी भविसनिधी जीवन भीमा किस्त तो इसका अंसर हो जाएगा एक्विटी सेयर में जो निवेस है ये बचत निवेस नहीं है बाद बाद की ये तीनों बचत निमेश है साथी हो ऐसा कुशन कल भी हमने डिस्कस किया हुआ था अगला कुशन है कि यदि कोई भी देश बैपार घाटे में है तो इसका मतलब क्या होता है तो कह सकते हैं ओप्सन दिया गया है कि देश के घरेली उध्योगों में कर्मचारियों के बीच एकता में कमी देश के घरेली उध्योग प्रधोग की प्रिगती में अच्छे है देश के घरेली उध्योग अंतराष्टी पतिसपर्दा में पीछे है देश के घरेली उद्योग अंतराश्टी पतियस्वर्दा में पीछे हैं सीधा सा मतलब है ठीक है बैपार घाटे का मतलब अंगला कुस्तन जो हो जाएगा वो यह है एक वित्ती वरस के लिए भारत सरकार की अनुमानित प्राप्तियों 哈哈哈 क्या है ठीक है तो बार्षिक वित्ती विद्यक अनुदान या बजट या धर्विद्यक तो सीधा अभी हमने बटाय भी था आपको तो यह तो बजट हो जाएगा साथ ही क्या हो जाएगा जबकि हमारे सम्धान के अनुष्चेद 112 में बारसिग वित्ती मुरड सब्ध का उल्लेक है और बजट कह सकते हैं 2017 से एक फरवरी को पेस किया जाता है ठीक है पहले फरवरी के अंतिन दिन आता था लेकिन 2017 से क्या हुआ 2017 से एक फरवरी को पेस किया जाता है साथी हो ठीक है वो आज एक फरवरी ही है तो आज हमारे देसका बज़ेक पेस किया गया है नेक्स्ट है कि इसकान सरी हो जाए अंगला गुस्तन है कि बिरोजगारी के एक प्रिकार को क्या कहते हैं एक प्रिकार को क्या कहते हैं जिसमें कई लोगों के कारणत होने पर भी उत्पादक्ता कम होती है तो सीधा सा मतलब है कि जिसमें कई लोगों के कारणत होने पर भी उत्पादक्ता कम होती है जैसे एक परिवार है जिसमें पांस सदस है ठीक है कितने सदस है पांस सदस उनके पास भूमी का टुकड़ा है दो बीगा है कितना दो बीगा तो कह सकते हैं उनमें से पांस सदस्यो तो तीन लोग इस भूमी के टुकड़े पर खेती कर रहे थे दो भी गया पर ठीक है लेकिन ये उसके बाद तो उस समय जतनी पैदावार हो रही थी ठीक है जैसे जो भी है उसके बाद जब ये दोनों भी इसमें आ गई ठीक है इन तीनों के साथ मिलके पांचों लोग इस पारिकता कम होती उसे पिर्चन बेरोजगारी कहते हैं क्या कहते हैं पिर्चन बेरोजगारी अच्छा कुसंता साथियो ठीक है साथियो तो आज का जो हमारा ये है लाज कुसंन रहेगा मिलते हैं एक और नई किलास में साथियो आसा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और क्या सकते हैं इतनी बड़ी वेकेंसी नहीं आती है जो भी साथी अच्छे स्तियारी कर रहे हैं लगे रहें हमेशा मोटिवेट रहें हमेशा पॉच्टिव रहें साथियो ठीके साथियो जै भारत मिलते हैं एक और नई क्लास में साथियो हम आपको